Hello friends, welcome back to Mayas cooking khajana. Friends, आज मैं एक ऐसी recipe लेके आई हूँ जो खाने के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और आपको ये देख के पता ही चल गया होगा आज मैं क्या बनाने जा रही हूँ। तो मैंने आज बनाने जा रही हूँ कच्चे केले का सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैंने कुकर में पानी डाल के इसे बॉईल करने के लिए छोड़ दिया है। तो एक सीटी आएगा तो मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है मुझे। तो एक सीटी आ गया है, अब मैं इसे ऑफ़ कर लेती हूँ और ठंडा होने के बाद मैं इसे निकाल के छील लूँगी। तो ये देखिए, ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, तो मैं इसे अब छील लूँगी। ये बॉईल करने की वजह से बहुत अच्छी तरह से इसका जो छिलका है ना, ये हम साफ़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैं अब इसे साफ़ कर रही हूँ। तो अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरा कोई भी वीडियो आए तो नोटिफिकेशन मिल जाए। लाइक, कमेंट्स और शेयर करना मत भूलिए। और ये देखिए, ये मेरा छिलके तैयार है। अब मैं इसे काट लूँगी, इसे मुझे मैश नहीं करना है, हल्का सा क्रश करके ही मैं इसे पकाऊंगी। तो ये देखिए, मैं एक, एक चम्मच के हेल्प से इसे काट कर रही हूँ। और ये देखिए, ये मेरा बिल्कुल तैयार हो गया है। एक कढ़ाई ले लेती हूँ और इसको मैंने गरम करके मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है। ऑयल में थोड़ा सा ही यूज़ किया है क्योंकि मुझे ये हेल्दी recipe बनानी है। अब यहाँ पे मैंने कलौंजी थोड़ा सा और एक रेड ड्राई चिली डाल दिया है। इसे मैं हल्का सा फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए, थोड़ा सा फ्राई कर लिया है मैंने इसको। अब मैं इसमें डाल देती हूँ करी पत्ता। करी पत्ते से इस सब्ज़ी में एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आएगा। अब मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का टमाटर काट के डाल दिया है। इसे भी मैं थोड़ा सा चला लेती हूँ। नमक मैंने स्वाद अनुसार डाल दिया है। मैंने नमक अभी डाल दिया है, बाद में नहीं डालूँगी। हल्दी हाफ टी स्पून, कश्मीरी लाल लाल मिर्च हाफ टी स्पून, हल्का सा मिला दिया है मैंने यहाँ पे। यहाँ पे मैंने डाल दिया हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। ये कढ़ाई के नीचे चिपक ना जाए तो इसे मैं मिला रही हूँ। तो ये मेरा फ्राई हो गया है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ कच्चे केलों को।
इसे अच्छी तरह से मसालों के साथ मिला लेती हूँ। ये पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ऐसे भी कच्चा केला पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता और वैसे भी मैंने इसे बॉईल कर लिया था। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। पानी में थोड़ा ज़्यादा ही डालूँगी क्योंकि ये जो केला है ना, ये पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। अब मैं इसको हाई फ्लेम में उबाल आने के लिए छोड़ दूँगी। जब उबाल आ आ जाएगा तब मैं इसे मीडियम फ्लेम में ही पकाऊँगी। तो ये देखिए उबाल आ गया है। अब मैं गैस का फ्लेम मीडियम कर देती हूँ और इसे पका लेती हूँ। ये देखिए देखने में ये कितना खूबसूरत लग रहा है ना। ये जितना खूबसूरत लग रहा है ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप इसे रोटी पराठा के साथ भी खा सकते हैं और चावल के साथ भी खा सकते हो। और ये देखिए इसको मैं थोड़ा थोड़ा सा टुकड़ों में काट लेती हूँ, जो ज़्यादा बड़ा है लेकिन ज़्यादा छोटा भी नहीं करना है। ये खाने में ऐसे ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। ये बच्चे भी खा जाते हैं। आप इसे ज़रूर घर में बनाइए और बच्चों को दीजिए, उससे पत, उन लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि ये किस चीज़ का सब्ज़ी है और वो खा जाएंगे। तो अब देखिए ये मेरा हो गया है, ग्रेवी भी थोड़ा सा ठीक हो गया है। तो अब मैं इसमें दो हरी मिर्च काट के डाल दिया है। इससे इसका सब्ज़ी का जो फ्लेवर है ना वो थोड़ा सा डिफरेंट आएगा और अच्छा भी लगेगा। तो ये मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब मैं इसे सर्व करने के लिए जा रही हूँ। तो चलिए ये देखिए ये मेरा बनके तैयार है और ये देखने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा है ना। तो फ्रेंड्स आप इसे बनाइए और मुझे कमेंट्स में बोलिए कि ये आप लोगों को कैसा लगा। तो आज के लिए ये इतना ही, फिर नए वीडियो के साथ आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए।